कराप अश्राय पंचायत के बाट संख्या 15 के बर्गी विघा गाउं में सुम बार के सुबा लगवग 10 वजे ससुरार बालों ने दहेज के खातर एक नभी वाहिता बहो की गला घुट प्रहत्या कर दी मिली जनकारी के नुसार कराप अश्राय थाना छेतर के बिंसा गाउं निवासी स्वरगिये हेम नात पासवान के 20 वर्ष ये पुत्री कंचन कुमारी का बिवाह लगवग जुलाई मह के इसी वर्ष कराप अश्राय थाना छेतर के बर्गी विघा गाउं निवासी स्वरगिये राम परवेश पास्वान के पुत्र चैंदन कुमार के साथ हिंदू रिति रिवाज के नुसार हुआ था इस समंध में मिर्दका के भाई मंटु कुमार ने बताया कि बिवाह के समय वह अपने हैस्चत हिसाब से ससुरार वाले को दान सरुप दहेज देने का काम किया था साथी के कुछ समय बीट गिया उसके वास्थ सुरार वाले उसके बहन अनि बहो को पड़तारित करना सुरू कर दिये और दहेज की मांग करने लगे दहेज के खातिर आज उसकी बहन को सुम्बार के सुबार लग मिर्दका घोटातिया है इस समन्द में नभी वाहिता के भाई मंटू कुमार के द्वारा क्रापसुराय थाना में प्रात्मी की दर्ज करने के लिए अवेदन दिया गया है करापस्वरे थाना के थाना ते दीपा कुमार ने बताया कि सब को कब जम लेकर पुष्टमाटम के लिए बिहार से सदस्पताल भेद दिया गया है पुष्टमाटम रिपोर्ट आने के बाद ही यह असपश्ट हो पाएगा कि कासे हत्या की गई है फिलहाल इस घटना के बाद मिर्तका के भाई के द्वारा पती वा सास पर हत्या का रोप लगाते हुए थाने में अवेदन प्राप्थ हुआ है पुलिस चार्णमीन कर रही है फिलहाल पती वा अने लोग घर छोड़ कर फरार हो गये है गटना गटी कैसे आपको जनकारी प्राप्थ हुआ बहान का क्या नाम हुआ बहान का क्या नाम हुआ किन किया साधी हुआ था बहन को पती का क्या नाम हुआ है चंदन कुमा क्या करना चाहते हैं मतलब आफका बहन का कैसे हत्या हुआ कि मांग करता था क्या क्या मांग करता था चैन झीं रखा था चैन खड़ा भी दोसरा चैन ने और मोटा संक्यूर साथ था आंग करते चैनल अजदिए जब आंग करता दिया क्या नाम हुआ अंग करते यस जाहते हैं जल्सलिकल सब्सुंसे चाहते हुआ की लिए कि वारे उफरéta यह परीबर जाता था तो इसे डर्या क्योंने देगा ता लग यह पांग है तो इसको बन कर्द दिया और नो किसे इनकी मीर्तु कैसे हुई के लिए गाटी दें को और फोल पिया कि इस इस घटना हुआ है कि हम लोगे मनुद्ट बंकारी हुआ था हम दें कब साधी हुई थी साधी इसी साल इसी साधी इसी साधी इसी साल